अमेरिकी और कनाडाई अभिनेता Matthew Perry फ़िल्मों और सीरियल में अपनी भूमिकाओं के लिए जाने जाते हैं। Matthew को सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली सुपरहिट अमेरिकी कॉमेडी टीवी सीरीज़ Friends में Chandler Bing की भूमिका के लिए पहचान और प्यार मिला। Matthew Perry की 28 अक्टूबर 2023 को उनके Los Angeles, अमेरिका स्थित घर में हॉट टब में मृत्यु हो गई। Matthew का निर्जीव शरीर उसके सहायक को उसकी छत के हॉट टब में सिर के बल तैरता हुआ मिला। उनके सहायक ने उन्हें पुनर्जीवित करने की भी कोशिश की। आपातकालीन सेवाएँ Matthew के घर पहुँची और उन्हें मृत घोषित कर दिया। किसी को नहीं पता था कि उनकी मौत कैसे हुई। शव को पोस्टमार्टम के लिए ले जाया गया। पुलिस और अस्पताल सूत्रों के मुताबिक Matthew ने दर्द को कम करने के लक्ष्य के साथ अपने अवसाद और चिंता के इलाज के लिए ketamine infusion therapy का उपयोग किया था। उनकी मृत्यु से डेढ़ सप्ताह पहले उनके अंतिम थेरेपी सत्र का दस्तावेजीकरण किया गया है। डॉक्टरों को आश्चर्य हुआ कि थेरेपी सत्र के डेढ़ सप्ताह बाद उनकी मृत्यु कैसे हुई। Ketamine का प्रभाव आमतौर पर तीन से चार घंटे तक होता है, जिसके दौरान व्यक्ति अपने दर्द और पर्यावरण से अलग महसूस कर सकता है। उन्हें आश्चर्य हुआ कि ketamine से उनकी मौत कैसे हो सकती है। autopsy report से पता चला कि उनकी मौत ketamine के तीव्र प्रभाव के कारण हुई है। पेरी के सिस्टम में ketamine संभवतः मनोरंजक उद्देश्यों के लिए अवैध रूप से प्राप्त ड्रग से था और इससे उनकी डूबने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। इसके बाद दुखी परिवार के सदस्यों ने उनका अंतिम संस्कार कर दिया।
उनके करीबी दोस्त और Friends सीरीज की सह-कलाकार जेनिफर एनिस्टन ने उनके निधन पर दुख व्यक्त किया। जेनिफर ने कहा कि Matthew का Matthew Perry फाउंडेशन स्थापित करने का बहुत पुराना सपना था। हालांकि उनके परिवार ने Matthew Perry फाउंडेशन की शुरुआत की, जिसका उद्देश्य मादक द्रव्यों को की लत को और दुरुपयोग से जूझ रहे लोगों की मदद करना है। Matthew के दोस्तों ने दावा किया कि वह अपने पूरे वयस्क जीवन में मादक द्रव्यों के सेवन से जूझते रहे और अक्सर ऐसा नहीं करने के बारे में झूठ बोलते रहे। दूसरी चौंकाने वाली खबर प्रसिद्ध दक्षिण कोरियाई अभिनेता lee sun kyun के बारे में है। वह स्क्रीन एक्टर्स गिल्ड अवार्ड के प्राप्तकर्ता थे और ऑस्कर विजेता फिल्म parasite के मुख्य अभिनेता थे। 48 वर्षीय अभिनेता का 27 दिसंबर 2023 को निधन हो गया। आश्चर्यजनक। ली को दक्षिण कोरिया के सियोल के एक पार्क में कार में मृत पाया गया था। पुलिस जांच में पाया गया कि ली की मौत आत्महत्या से हुई थी। ली तनावग्रस्त थे और पुलिस को घर पर एक सुसाइड नोट मिला, जिसमें उन्होंने कहा कि मर जाना बेहतर है क्योंकि नशीली दवाओं के दुरुपयोग के लिए पुलिस जांच उनकी प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचा रही है और उन्हें एक नई रहस्यमय टीवी श्रृंखला से भी बाहर निकाल दिया गया है। ली के परिवार में उनकी पत्नी और दो बच्चे हैं।